2024 के चुनाव के लिए 20 पार्टियों को आज फोन किया गया। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की तरफ से 20 पार्टियों को फोन किया गया और फोन करके बातचीत हुई है। ये 20 पार्टियां अगर एकजुट होकर के एक मंच पर आ जाती हैं तो बताया यह जा रहा है कि कांग्रेस पार्टी की रणनीति 250 सीटों के ऊपर अपने उम्मीदवार और 250 सीटों के ऊपर इन 20 पार्टियों के साथ में मिलकर के संयुक्त उम्मीदवार उतारने की कोशिश है। और अगर यह हो जाता है तो मान करके चलिए कि 500 सीट ऐसी होंगी जहां पर तकरीबन विपक्ष का एक उम्मीदवार होगा। अब सोचिए कि 500 सीटों के ऊपर अगर विपक्ष का एक उम्मीदवार हो गया, संयुक्त उम्मीदवार अलग-अलग सीटों के ऊपर संयुक्त रूप से उतरे, तो तस्वीर किस तरह की होगी? और क्या तस्वीर इस तरह की होगी कि 543 में से 500 सीटों के ऊपर अगर विपक्ष अपने संयुक्त उम्मीदवार या अपने समर्थन वाले उम्मीदवार उतार देता है तो दो सौ बहत्तर का जो आंकड़ा है, बहुमत का आंकड़ा, क्या उसको हासिल कर पाने में कामयाब हो पाएगा? सवाल ये। न्यूज़ 24 की खबर देखिए, मल्लिकार्जुन खड़गे ने नीतीश कुमार, उद्धव ठाकरे, एम के स्टालिन को फोन लगा करके बातचीत की। 2024 को लेकर के कांग्रेस सक्रिय हुई। आज का जो है ये ऑफिशियली ट्वीट जो है वो न्यूज़ 24 की तरफ से मैं आपको दिखा रहा हूं। दूसरा ट्वीट आप देखिए, अजय झा जो कि कांग्रेस को लगातार कवर करते रहे, कांग्रेस बीट लगातार देख रहे हैं और वरिष्ठ पत्रकार हैं, इन्होंने ट्वीट करके लिखा है, कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे विपक्षी एकता की कवायद के तहत 20 विपक्षी दलों के नेताओं से बात कर रहे हैं। इसके अलावा कुछ विपक्षी दलों से कर्नाटका चुनाव के बाद बात हो सकती है। ये दल हैं डीएमके, टीएमसी, जेडीयू, बीआरएस, आप, NCP, SP, RJD, CPI, CPIM, IUML, SS, JKNS, RSP, RLD, JMM, KC, MDM और वीसीके। तो ये 20 पार्टियां ऐसी हैं जो 20 पार्टियों से बातचीत की जा रही है। और अगर आप देश के मानचित्र पर नजर डालेंगे और देश के मानचित्र पर अगर आप सीटों के लिहाज से समझेंगे तो करीब 500 सीट ऐसी होती है जहां पर विपक्ष की एकता कुछ अलग ही जो है वो नजारा खिला सकती है, कुछ अलग ही नजारा दिखा सकती है। अब कुछ बात इस पर भी करेंगे कि सीटों की बात तो हो रही है, फोन की बात भी हो रही है, लेकिन क्या ये नेता जो आपस में बातचीत कर रहे हैं क्या वो आखिरी तक टिके रहेंगे? कौन-कौन से नेता किस-किस राज्य में ऐसे हैं जो इधर-उधर हो सकते हैं और कौन-कौन से नेता किस-किस राज्य में ऐसे हैं जो बिल्कुल ऐसे रहेंगे, यानी उनका इधर या उधर जाना तय। बिल्कुल आप मान करके चलिए कि अभी जो है स्टैंड वही आखिरी तक स्टैंड रहेगा। वो कांग्रेस की तरफ है तो कांग्रेस की तरफ है, बीजेपी की तरफ है तो बीजेपी की तरफ है। उस फहरिस्त पर भी बात करेंगे, उस लिस्ट पर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आप जरा ये तस्वीर देखिए। आप ये तस्वीर देखिए और इस तस्वीर के जरिए समझिए कि देश भर के अंदर अलग-अलग राज्यों के अंदर जो सीटें हैं उन सीटों के लिहाज से अगर समझे तो ये 250 250 सीट, ये कैसे 500 सीटों के ऊपर विपक्ष का एक उम्मीदवार या समर्थन वाले उम्मीदवार हो सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कुछ आंकड़े, कुछ राज्य ऐसे जहां पर कांग्रेस अपने बलबूते पर जो है वो लड़ने की कोशिश करेगी, कांग्रेस अकेले वहां पर लड़ने की कोशिश करेगी और उसके बाद में मैं उन राज्यों की गिनती करेंगे, उन राज्यों की सीटों की गिनती करेंगे जहां पर कांग्रेस गठबंधन के साथ में दूसरे क्षेत्रीय दल के साथ में हो सकती है। अब अगर ऊपर से नजर डालें तो इसमें सबसे पहले आप देखिए उत्तराखंड। उत्तराखंड में पांच सीटें हैं, यहां पर कांग्रेस अकेले लड़ेगी। इसमें पंजाब, पंजाब ऐसा राज्य है, पंजाब और दिल्ली, ये पंजाब और दिल्ली ऐसे दो राज्य हैं जहां पर आम आदमी पार्टी के साथ में हो सकता है कि फिफ्टी फिफ्टी का बंटवारा हो जाए और हो सकता है कि यहां पर आम आदमी पार्टी जो है वो अलग ही लड़े। लेकिन चलिए अलग अगर मान लेते हैं तो तेरह सीटें पंजाब की आप मानिए, हिमाचल की भी चार सीटें आप मानिए, पच्चीस सीटें राजस्थान की मानिए, दस सीटें हरियाणा की मानिए, छब्बीस सीटें गुजरात की मानिए। और इसके बाद में नीचे अगर आप आएंगे तो कर्नाटक के अंदर, महाराष्ट्र में गठबंधन रहेगा, गठबंधन के हिसाब से अलग से गिनेंगे। अट्ठाईस सीटें कर्नाटक की आप मान करके चलिए, बीस सीटें केरल की, केरल में भी गठबंधन है लेकिन यहां पर कांग्रेस को ही जो है वो एज रहता है, और बीस सीटें केरल की आप मान करके चलिए। और उसके बाद में मध्य प्रदेश में आमने सामने की बीजेपी और कांग्रेस की लड़ाई, उनतीस सीटें मध्य प्रदेश में है, ग्यारह सीटें छत्तीसगढ़ के अंदर है और पच्चीस सीटें आंध्र प्रदेश में है, इक्कीस सीटें ओडिशा के अंदर है, चौदह सीटें झारखंड के अंदर है। तो कुल मिलाकर के दो सौ इकतीस सीटें ये होती हैं जहां पर कांग्रेस अपने बलबूते पर अपने उम्मीदवार उतार सकती है या जो उसके पहले से सहयोगी अभी है उनके साथ में जा सकती है। अब जहां पर गठबंधन बढ़ेगा, बनेगा या बड़ा गठबंधन बनेगा, गठबंधन बरकरार रह सकता है, उन क्षेत्रों को या उन राज्यों को अगर आप देखें तो वहां पर तस्वीर क्या है वो आप देखिए। सबसे पहले सबसे बड़ा राज्य उत्तर प्रदेश, समाजवादी पार्टी के साथ में बैठक हो रही है। कल जब संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई पूरे विपक्ष की तो उसमें भी समाजवादी पार्टी की तरफ से सांसद मौजूद थे और जब लगातार मल्लिकार्जुन खड़गे के चैम्बर में बैठक हो रही थी उसमें भी समाजवादी पार्टी के तरफ से जो है वो सांसद मौजूद रहे। तो 80 सीटें यहां पर उत्तर प्रदेश की, 80 सीटों में से आप मान करके चलिए कि कांग्रेस के पास में कम से कम सीटें रहेंगी, हो सकता है 10 सीटें, हो सकता है 15 सीटें, अब वो वक्त बताएगा कि कौन किसने कितनी सीटों पर लड़ेगा। लेकिन अगर गठबंधन बनता है तो 80 सीटें उत्तर प्रदेश की। 80 के बाद में बिहार में आप चलिए इसके बगल, बिहार में 40 सीटें हैं और यहां पर आरजेडी, जेडीयू और कांग्रेस वो साथ में रहेंगे, तो 40 सीटें जो है ये यहां हो जाती हैं। ममता बनर्जी के साथ में भी, क्योंकि अब जो है वो शुरुआत में दूरियां दिखी थी लेकिन दूरियां आते आते खत्म हो गई, तो 42 सीटें जो हैं वो पश्चिम बंगाल की हैं। पश्चिम बंगाल के बाद में नीचे अगर आप आएँगे तो तमिलनाडु में एम के स्टालिन के साथ में कांग्रेस अभी से गठबंधन में है और आपने देखा कि भारत जोड़ो यात्रा जब कन्याकुमारी से शुरू हुई थी तो एम के स्टालिन वहाँ पर मौजूद थे और बाद में भी समर्थन में लगातार खड़े रहे। उसके बाद में सत्रह सीटें तेलंगाना की, यहाँ पर भी गठबंधन हो सकता है, अड़तालीस सीटें महाराष्ट्र की, जहाँ पर गठबंधन हो सकता है। तो यह कुल मिलाकर के मोटे तौर पर अगर आप देखेंगे तो दो सौ छियासठ सीटें हैं। 231 पर कांग्रेस के अकेले उम्मीदवार और दो सौ छियासठ सीटों के ऊपर गठबंधन के उम्मीदवार, कुल मिलाकर के चार सौ सत्तानवे का आंकड़ा होता है। यानी लगभग 500 का आंकड़ा, 500 में से 250 खुद अकेले और 250 गठबंधन के साथ में। आप 5-10 सीटें इधर उधर मान करके चलिए, दिल्ली के अंदर सात सीटें हैं और पंजाब के अंदर तेरह सीटें हैं। हो सकता है कि वहाँ पर 50-50 परसेंट के ऊपर जो है वो समझौता हो जाए आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच में। तो ये पाँच दस सीटों का आप इधर उधर करके चलिए, लेकिन जो तस्वीर दिख रही है वो तस्वीर बता रही है कि कैसे 500 सीटें ऐसी हो सकती है जहाँ पर विपक्ष अपने या तो संयुक्त उम्मीदवार या समर्थन वाले उम्मीदवार जो है उतार सकता है। अब उन नेताओं की बात करते हैं जो नेता इधर उधर हो सकते हैं या वो नेता खड़े रहेंगे जहाँ पर अभी खड़े हैं और 2024 तक वहीं खड़े रहेंगे। सबसे पहले कांग्रेस के एक अलग छोड़ दीजिए, कांग्रेस को जो है वो अलग कर दीजिए, जो अन्य क्षेत्रीय पार्टियाँ उन पर बात करते हैं। इस लिस्ट में जो नाम आता है निकल करके सामने, चार नाम सबसे बड़े नाम, चार नाम जिसमें ममता बनर्जी, जिसमें अखिलेश यादव, तेजस्वी यादव और अरविंद केजरीवाल। ये चार चेहरे ऐसे हैं जो मान करके चलिए कि बीजेपी के अंदर नहीं जाएँगे, कतई नहीं जाएँगे। ममता बनर्जी अपने बलबूते अपने राज्य के अंदर, बंगाल के अंदर मजबूत है, बीजेपी के पास जाने की कोई गुंजाइश नजर नहीं आती। तेजस्वी यादव और अखिलेश यादव, इन दोनों की राजनीति ही उस मंडल कमंडल से निकली है, दोनों पार्टियों की राजनीति ही मंडल कमंडल से निकली है, तो इनके बारे में भी आप भूल जाइए कि बीजेपी के पास जा सकते हैं। अरविंद केजरीवाल, उनकी राजनीति भी इसी तरह की रही है, वो बीजेपी में नहीं जा सकते, इस बात को भी आप पक्का मान करके चलिए। अब दो चेहरे मैंने इसमें नहीं दिखाए इन चार चेहरों के अंदर। पहला चेहरा नीतीश कुमार का और दूसरा चेहरा उद्धव ठाकरे का। नीतीश कुमार, लोगों को जो है वो सवाल उठता है कि नीतीश कुमार इधर जाएँगे उधर जाएँगे, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, लेकिन नीतीश के पास में भी अब बहुत ज्यादा ऑप्शन बचा नहीं है। बहुत नीतीश इधर उधर घूमे, लेकिन अब जो राजनीति का एक वक्त होता है जब आप घूम लेते हैं, आपकी पार्टी घूम लेती है, सब कुछ होता है, लेकिन राजनीति में एक वक्त ऐसा आता है जब तकरीबन तकरीबन आपके रास्ते वो तय हो जाते हैं। दूसरी तरफ जो है उद्धव ठाकरे, तो उद्धव ठाकरे क्या वाकई 2024 तक डटे रहेंगे?
बीजेपी के पास में उद्धव ठाकरे चले जाएँ, इसकी कोई बड़ी वजह निकल करके सामने दिखती नहीं है, क्योंकि पार्टी उनकी ले ली, सिंबल उनका ले लिया। अब अगर उनको अपने पास में लेकर आएँगे तो उनको क्या देंगे ऐसा जो उनके ऊपर जो जख्म वो देखते हैं उन पर भरपाई हो जाए। इस चेहरे, ये जो दो चेहरे हैं इनमें आप शरद पवार के चेहरे को भी रख सकते थे, लेकिन मुझे लगता है कि शरद पवार अगर इधर रहेंगे या उधर रहेंगे, हालाँकि बड़े चेहरे हैं, लेकिन सीटों के लिहाज से अगर इतना बड़ा गठबंधन अगर बन जाएगा तो शरद पवार भी अपना फिर लगता है कि इसी गठबंधन में ही रहेंगे। तो बहरहाल तस्वीर जो है वो बड़ी दिलचस्प होने वाली है, और कैसे किन किन सीटों पर और किन किन राज्यों में और कितनी कितनी सीटों पर कौन कैसे कहां से कैसे लड़ेगा, फोन पर बात हो रही है। इससे पहले जो है वो संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। एक साल का वक्त है और अब एक साल के इस वक्त के अंदर कुछ दिन बचे हैं जब कर्नाटक का चुनाव है। कर्नाटक के चुनाव में तमाम सर्वे बता रहे हैं कि कांग्रेस की सरकार बन सकती है। मध्य प्रदेश का चुनाव है, छत्तीसगढ़ का चुनाव है, राजस्थान का चुनाव है, तीन वो चुनाव और एक कर्नाटक का चुनाव। अगर इसमें से दो राज्य भी कांग्रेस ने और ले लिए, मिनिमम आप मान करके चलिए, जिसमें छत्तीसगढ़ और जिसमें कर्नाटक, ये फिक्स मान करके चलिए आप। उसके बाद मध्य प्रदेश में 40 60 50 50, ऐसे ही जो है राजस्थान में भी, तो वहां पर भी अगर हो गए तो कांग्रेस के पास में कितने राज्य होंगे? कांग्रेस के पास में अकेले जो है वो पांच छह राज्य होने की स्थिति में कांग्रेस होगी और फिर तस्वीर जो है बहुत कुछ बदल जाएगी। तो बहरहाल ये जो 20 पार्टियों का एक गठबंधन यहां पर तैयार होता हुआ दिखाई दे रहा है, 500 सीटों पर जो संयुक्त उम्मीदवार उतर सकते हैं, तो क्या आपको लग रहा है कि फिर दो सौ बहत्तर का जो आंकड़ा है वो दूर नहीं? या लग रहा है कि नहीं, कुछ भी कर लें, कैसे भी कर लें, जो बीजेपी के भक्त अंधभक्त कहते हैं कि आएगा तो मोदी ही, जीतेगी तो बीजेपी ही, क्या फिर वही होगा? आप क्या सोचते समझते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय लिख करके मुझे जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटे उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।